संस्कृत एपीजी पाठ सालायाम भावताम समेशाम स्वागतम अहम अस्मी प्रोफसर त्रियांश कुमार सिंगही राष्टिय संस्कृत संस्थानस्यो जैपूर परिसरे जैंदर्सन विभागे आचार पदम स्वीकृत्यो पाठ यामी जीवा जीव तत्तु दयम पठामाहां सामान्य तह ये पदार्था हा जगति संती ते पदार्था हा वस्तु तह अजीव रूपेण वर्तंते जीव रूपेण वा वर्तंते वयम जीवाहा इसमहा तथा पी अजीव पदार्था नाम संयोगहा अवस्यम भावितया असमाकम जीवने वर्तते उभयोहो भेद ग्यानम आवश्यकम अस्ती यदि वयम सरीरे मूर्चाम मोहंबा उत्पाद्य जीवेम तरही असमाकम जीवनम दुखक कारिनो भव दुखक करम एव ग्यायते आरहत दर्षने जीवाजीव तथ्वयोहो भिवेकहा प्रस्थापितह वर्तते अहम जीवह असमाकम सरीरंतु अजीवह इती यद अजीवह तन नाहम यह जीवह सेव अहम अस्मी जीवेशू असमाकम बुद्धिश्यात जीव तत्वे असमाकम समी चीन तया यदी बुद्धिश्यात असमाकम बिवेकहा जीव पदार्थे भवेचेत तरही सरीरं प्रती मूर्चा बिगलेत सरीरं प्रती असमाकम समर्पणं असमाकम जीवनं सर्वं सरीरायेव समर्पितं अस्ति तन नस्यात आत्मानं प्रती आध्यात्मिकम जीवनं प्रती असमाकम किमपिकरत अभ्यं असमाकम जीवने भवे देव यदी तन्नस्यात तरही मनुस्य जीवने यह आवश्य कह पुरुशार्थाह धर्म तत्वं अभिज्यातं वस्तुतह दुखं अपहाय सुखंच लबधं तन्नस्यात जयन दार्ष्न काई हो येतत सर्वं कृतं इत्यवना सर्वय दार्ष्न काई हो जीवा जीवयो हो विवेक ख्याती प्रस्तुताव वर्तते अतहा दर्शन सास्त्रियम तत्व मेतत तत्व ज्यानमेतत तत्व ज्यानार्थम स्वकियम स्वतंत्रम वस्तु आवश्यक रूपेण अस्माभी स्वीक क्रियेतो यदि तात्विक रूपेण वयम नजानीमह बस्तुतत्वम तरही अस्माकम ज्ञानम तात्विकम नईव भवितों अरहति जगतिक बस्तुनाम परस्परम सैयोगेपी किमपि बस्तु स्वकियम स्वातंत्रम स्वकियम सत्वम नजहाति न चो किम अपिवस्तु अन्यत्र बस्तुनी परिणमते परिणमितुंबा अरहती प्रतेकम अपिवस्तु स्वकियाई है स्वकियाई है परिणामाई है प्रतिछनम बरीवरती यद साइयोगिकं अस्तित्वं सैयुक्त परिणामत्वंच असमाकं बुद्धव प्रतिफलती तत सर्वथा मिथ्या नास्ती निमित्ने मिथ्यक संबंध दिशा तत साइयोगिकं अस्तित्वं सैयुक्त परिणामत्वंच सम्यक प्रतिभाती तत सर्वनाम वाची पदम अस्ति तस्य वस्तुनह ज्यानम तत्य ज्यानम अस्ति तत तस्य वस्तुनह सुभावह एव तत्य ज्यानम तत्य मीमान सा वर्तते वस्तुतह दर्शन सास्त्रियम एतत इस्पस्टम प्रति फलम अस्ति यत तत्य ज्यानम एव सम्यक अस्ति तत्तु ज्यानम तावत साईयोगी केशु पदार्थेशु अपी विधातुम शक्यते यथा मनुस्याह समीचीनः पदार्था नचा मनुस्याह मिथ्या पदार्था यदी मनुस्याह मिथ्या पदार्था स्यात तरही सर्वे मनुस्याह विब्रम रूपेन एव स्वीकृतास् मनुस्याहा विभ्रम स्वरूपाह नई विसंती, मनुस्याहा जीवाह एविसंती, तेसू, तेसू मनुस्येसू, जीवहा तिष्ठती, स्वकियह स्वकियह जीवहा, सर्वेसू मनुस्येसू वर्तते, तेसाम मनुस्यानाम स्वकियम स्वकियम सरीरम अपी, निमित्य नेमित्य असंबंध बलात ग्याय ते, अस्माकम जीवनस्य निर्धारण नम, संसर्ण छक्क्रम य च या दबर्त् कन, तंच करम बलात प्रचलती कर्मनां भलात, नोकरम सरीराधिक मसमा भी प्राप्य ते, तेसुण सरीरेशू प्रक्रिया जाय ते सु सरीरे सु विविधानी कार्यानी भवंती ते साम कार्यानाम परिज्ञानम जीवा जीवयोह तत्वयोह समीची नेन यथार्थेन वा ज्ञाने नईव भवितुम आरहती यदी एवं नस्यात तरही किम अपी भवितुम नारहती सत्यस्य परिज्ञानम एती जीवह एव जीवह इती जीव तत्वम अजीवाह पदार्था हा अजीवाह एव सरीरम अजीव पदार्था हा न जीव पदार्था हा न आत्मा तथा पी सरीरम आत्मानम बिना न लब्धते असमा भी जीव ब्यवहार रूपे न तथा चा आत्मानम बिना सरीरम किम पिमहत्व ना विभर्ती सरीरेण बिना असमा भी जीव तत्वां की न ग्यायते इती उभयोह काचेत अपेक्षा आवस्य की द्रिश्यते तद बलात निमित्य निमित्यक संबंधा दार्शनिकाई हा भिसं ब्रिचारित हा जीवा जीव तत्वयोह स्वरूप निर्देश हा असमा भी गंतब्यहा ततह सर्व प्रथबं सर्वदर्शन संग्रहकारस्य यहा मतमा आस्ते सहा स्विक्रियते अत्ते बदंती अत्र संछेप तहतावत जीवा जीवाख्ये द्वे तत्वय इस्तहा अस्याम श्रिश्ट्याम द्वे तत्वय इस्तहा जीव तत्वं अजीव तत्वं च तत्र बोधात्म को जीवह, अभोधात्म कस्च अजीवह, यत्र पदार्थेसु ज्ञाना भावह, साजीवह, यत्र पदार्थेसु ज्ञानम विद्यते, बोधोबा भावती, सापदार्थाह, जीवह एव जीवतत्वं, अजीवह एव अजीवतत्वं, इह लौकिका नाम, इ छेतुं अलं नास्ती तेनन अस्माभी नैव ज्यायते केवलं लऊगीकाः वधनती मनुष्या दयों जीवाह सुस्क काश्टा दयस्च अजीवाह सत्यमेतत चेतना व्योहार संबेताह जीवाह तद विरहिताश्च अजीवाह अथवा चेतनादी प्राणवंतो जीवाहा प्राण हीनत्वात अप्राणवंतो ही अजीवाहा इती जीवा जीव विशय लोकधारणा समधी गम्यते ततो पि नैव जीवा जीव तत्तो मूलकम परिज्ञानम भवितुम अरहती जीवा जीव तत्त परिग्ञानेन रतनत्रयोद भूतिर जायते ततस्च दुख विनिर मुक्तिही यथा योग बिधिना जाय मानेन पुर्शार्थेन भवितो मरहती सर्वता दुख विनिर मुक्तिही एव मोक्षहा तदर्थमेव जीवाजीव तत्व द्वय प्ररूपनस्य प्रेवुजनम इह आवश्यकम ज्यायते तत्र नपांडित प्रदर्शनाय जीवाजीव तत्वयोह ज्यानम आवश्यकम बुद्धी ब्यायाम संबर्धनायस चो तन समीचीनम नास्ति जीवाजीव तत्व परिज्ञानार्थम अत्र ग्रंथकारह इस्पस्टम बदती तत्र जीव तत्व परिज्ञान पुर्शार्थकाले बोधात्मको जीवाजीव तत्व परिज्ञान पुर्शार्थेवा अबोधात्मका अजीवाजीवाजीवाजीवाजीवाजीवाजीव नईव जीव तत्त्म निश्चियताम ना तद अभाव स्वरूपेन रागा दिना इति निर्देशाहा, अभो धात्म कहा अजीवहा, इति परिज्याय गरंतकारेण प्रोक्तम नास्ति खलु यत्र बोधाह सह अजीवः अत्र नबोधो अबोधाह सैव स्वरूपह यस्य सा भवत्य जीवः नजीवो अजीवः जीवः सादृश्ये पीपदार्थे जीव ब्यवहाराह, जीव सद्रिशोवयं, नजीवह इती उक्ते हे, एव मेव नयो अर्थो विमर्षणियाह, मुक्ति पुर्शार्थ दिसा, जीवा जीवयोह, तत्वयोह, परिज्ञानं अपरिहार्यं, महत्वयुतंच ज्यायते, तद बिना, मुक्ति पुर्शार्थाह, नईव प्रचलती, कुतह मुक्ति, कुतोवा सुखं, अत एव इमेद्वे तत्वे, जीवा जीव संग के, अस्माभी उतक्रिष्टे ज्यायतां, सास्त्र बचोभी, युक्ति प्रियोगेण च, उभयोह, तत्वयोह, परिज्ञाने, पी, तद बिवेको, भेद ज्यानं, मह अत्वं बाभाती, तस्मादेव तजुकतं पद्मननंदिनायतिकर ग्रंथकारेन, इसलोकद्वयं समुद्रितं, चिद चिद दोक्त्वे, बिवेकस तत्विवेचनं, उपादेयम, उपादेयं, तकर्त रागादी, ततकार्यम अभिवेकिता, उपादेयम परम्जığोति, अ उपियो गई क लक्षणम अत्रो सुईस्पस्टम ज्यायते चिदात्म को जीवतत्वम और चिदात्म कस्च अजीवतत्वम उभयोह भेदक्ष्याती पार्थक्ये न विवेचनम विवेकोवा अविधियताम सद्भी जिग्यासुभी मुख्षुभी चित्स्वरूपम तावत आत्मनी तज ज्यानमेव ज्यानात्मनोस्च परस्परम तादात्म्यम ज्यानेन बिना ना आत्मनो अस्तित्वम नचा आत्मनो बिना ज्यानस्य सत्वम नवातदो भयोह सैयोगह कदाचित केन चिच्च बिधत्तह नवा पार्थक्यम बिधातुम शक्यते स्वरूप बतोहो गुण गुणिनोर्वा परस्परम अनाध्यनंत संबंधत्वात जीवे खलू यद्वर्तते अनाध्यनंत अत्वेन तदास्ते ज्यानमेव तत स्वरूपा पेक्षया ही चित स्वरूपता जीवस ग्यायते नरागादी परिणामा पेक्षया रागादीनाम अनाध्यनंत सुभावा भावात विवेख्यातवचा प्रचलेत भेद विज्ञानम जीव एव जीवह चिदात्म कत्वात अजीवस्तु अजीव एव चित स्वरूप भिन्नत्वात यन्नास्त जीवतत्वम तत्स्यात अजीवतत्वमिती जीवतत्वस सिध्ध एव अजीव तत्व सिध्धी विधेहे प्रतिसेध नियमात यदिदम नास्तिती प्रतिसेधा खलू कस्रिचिद वस्तुनह नसंभवती नवतस्वरू पस्यति निश्चेयं ग्रंथकारो अत्रो इस्पष्टम बदती चिदात्मकं जीव तत्वं उपादेयत्वात उपादे संयक कुर्वतव जीव से एव मोक्षपुर्शार्था संभवती नान्यस से इतिगेयं कुतह इतिचे प्रोच यति रोपादेयतत्व विध्यानीन बिना बिवेको नजायते बुद्धाव विवेक सून्य बुद्ध्या च परपदार्थान प्रत्यात्म-बुद्धि बलभ एक स्च प्रभावति तक पद्ध्म आत्म्ने श्यात इति भ्रम बुद्धि रागत युद्वेस्विकार परवित्त प्रभवति ततक अकार्यव प्रवलायते ततस्च रागो द्वेसस्च सततं बहुलायते ततस्च कर्म बंधा तत एव संसरन पुर्शार्था पुनुरपी पुनुरपी जायते जीवे संसार चक्रमिदम अवरोधुम जीवह जीव तत्वम अभिज्यातुम इहेत तद उपादान बुद्ध्या जीव तत्वम उपादेयम करोतु अजीव तत्वंच यदा बुद्धु प्रतिफलितम स्यात तद अस्ति हेयमिती बुद्ध्या हात अभ्यम तत यज ग्यात्वा कर परम जोति स्वरूपं भवितो मरहती तत्स्यात परम जोति रूप योगैक लक्षणं केवल ज्ञानं केविलं रागादि सुन्यं बा ज्ञानं उपादेयं भवती इती गेयं अत्र जीव तत्वस्य यथार्थम ज्यानम तल लक्षणम बिना नईव संभवती अतह जीव लक्षणम उपयोगा हा इती इस्पस्टयती ग्रंथकारा हा सहज चिदरूप पर्णतिम स्वीकुर्माने ज्यान दर्शने उपयोगा हा इती अत्रावधेयं भवती चित्स्वरूपो जीवः तस सहज की स्वाभाविकीवा पर्णति ही प्रतिच्छनम जीवे भवती ताम पर्णतिम स्वीकृत्य जीवे ज्यानोप योगो दर्शनोप योगश्च केवलिनो अरहतह खलू योगपद भवतह संसारिणांच सर्वेसाम यथा योगतया क्रमे नईव जायेते न योगपद इति नियमह जैन दर्शने सास्त्रेसु प्रबर्तते चैतन्यानु विधाई जीव परिणामह उपयोगो भवती ज्यान दर्शनोप योग भे भवती अस्ट विधत्वेन मतिज्यानं सृतक ज्यानं अवधि ज्यानं मनापर्यय ज्यानं केवल ज्यानं कुमति ज्यानं कुस्रुत ज्यानं विभंग अवधि ज्यानंच दर्शनोप योगस्य चत्वारु भेदाह संति चक्षु दर्शनं अचक्षु दर्शनं अवधि केवल दर्शनम च अयमिव उपयोग है ऐव जीवा-जीवयोष अन्यों नयत्वस्य प्रति-पत्ति-कारणं भवती तत कथा मिति चेत उच्यते उपयोगास चेत यदा जीवा-जीवयो तत्वयोः विवेकम बिनापरिणम ते अर्थात जीवो यदा जीवा-जीवयो conviction धात् परश्परम एक प्रदेशात्म को बंधो जाये ते ततस्च संसारी जीवो बंध को सन्येव वर्त ते तच चैतन्यम निमित्ता पेक्षया नैमित्तिकम परिगण्य ते एवंखलु पराधीनम चैतन्यम विविधतया प्रज्याप्ते ते सूरिभी तदनुसारेण ज्यायंते चिदनु वर्तिनो भावाह जीवस्य अउप्समिक भावाह चायक भावाह चायोप्समिक भावाह अउदैक भावाह पारिणामिक भावास्य इमे भावाह अपी जीव स्वरू पत्त्वात ग्यात अभ्याह भवन्ति सर्वदर्शन संग्रहे जीव तत्वस्य एव परिधव स्री माधवाचार्य वर्यह प्रतिपादयती सा परस्पर प्रदेशानाम प्रदेश बंधात्मक कर्मनै की भूतस्यात्मनो अन्योन्यत् प्रतिपत्तिकारणं भवती सकल जीव साधारणं चैतन्यं उपसम चै चैयोपसम वसात् आउपसमिक चैयात्मक चैयोपसमिक भावेन कर्मोदय वसात् कलुसान्या कारेण चा परिनत जीव परियाय विवक्षायाम जीव स्वरूपम भवती यद वोचत बाचकाचार्याह उपसमिक चैकव भावव मिस्रस्च जीवस स्वतत्तो मौदय क पारणाम काउच वस्तुतह सर्वेसु संसारी मुक्त जीवेसु प्रत्यकम अपी जीवे स्वकियाह स्वकियाह पारणामिक भावाह वरिवर्तंते अउदैक भावास्तु यथा योग्यम तथैव संसारी जीवेसु प्रतिछणम परिणमंते अउपसमिक भावास्तु के सुचिद एव मुक्ती मार्ग स्थितेसु कदाचित भवन्ती चायोप समिकाह चायकाह भावाह यथा सास्त्रम संसारी स्वेव मुक्ती मार्ग स्थिते सु ज्यातब्याह भवन्ती जीवा जीव तत्वयो हो विवेक ख्यातव सत्यामेव जीवस भवितम अरहन्ती अउप समिक चायोप समिक चायक भावाह अउदाएक भावाह, छायोप समिक भावस्च, पारणामिक भावास्च, सर्वे संसारी जीवेशु बरतंते एव, एते साम पंच भावानाम, असाधारन अत्वं, प्रतिपाद्य, जीवस्य, स्वतत्वं, प्रतिपादितं, तद्य था अउप समिक आदयो भावाह, के विलम जीवेशु एव, भवितो मरहंती, न अजीवेशु, के सुचिद अपिपदार्थेशु, तसमात इमें जीवस्य एव, असाधारन भावाह, प्रोच्चेंते, एते साम, स्वरूप निर्देशह, किंचित अत्र प्रस्तु एते, प्रत्म अउपसमिक भावह, माध्वाचार्याह, पदती, अनुदय प्राप्ती रूपे कर्मण अउपसमि सती, जीवस्य उत्पद्यमानो भावह, अउपसमिकाह, यथा, पंके कलुस्ताम कुर्वती, कतकादी द्रभ्य संबंधात, अधापतिते, जलस्य स्वक्षता, अपिच, प भूति ही उपसमा, यथा, कतकादी द्रभ्य संबंधात, अंभसी, पंकस्य उपसमाह, उपसमाह, प्रयोजनम, अस्य इति, अउप्षमिकाहिती, जीवेशु, खल्वयं भावह, दुविधो भवती, सम्यत्व भावह, चारित्र भावस्चेती, आत्मनी यदा स्रद्धा ग उपसमे सती भवती, तथाच, तत्र, विशेशाह, अयंग्यात अव्याह, दर्शन मोहिनी अस्य मिथ्यात्व प्रक्ते है, सम्यक मिथ्यात्व प्रक्ते है, सदवस्था रूप, उपसमाह अपी भवती, उद्या भावी, छयोपी भवती, सम्यत्व प्रक्ते है, तत्र, अपि ज्यायते एवं खलू चायो उपसमिक भावाहा भवती और उपसमिक भावाहा दुविधा एव स्रद्धा गुणस्य परियाएशू उपसम सम्यक्त रूपेण चारित्र गुणस्य परियाएशू चारित्र उपसम परियाएशू उपसम चारित्र रूपेण चायक भावास्च पूझ पादेन आत्मनी कर्मन हा स्वसक्ते कारण वसात छयाह आत्यंत की निर्वित्ती उच्यते यथा तस्मिन्नेव अंभसी सुचि भाजनांतर संक्रांते पंकस्य अत्यंता भावा एवं छयाह प्रियोजनम यस्सा भावो भवती चायका अपिच सर्वदर्शन संग्रहे चायक भाव विशयकम एतद वर्तते कर्मन हा छये सती जायमानो भावा चायकाह यथा पंकात प्रतक भूतस्य निर्मलस्य इस्फटिकादी भाजनांतर गतस्य जलस्य स्वक्षता यथा मोक्षाह आत्मनि खलुए भावाह यदा प्रतिबंध प्रत्य कर्मनाम छयात जायनते ते भावाह चायकाह प्रोच्यनते चायक भावाह सास्त्रकारईह नव विधाह प्रोच्यनते चायक सम्यक्त्वम चायक चारित्वम चायक ज्यानम चायक दर्शनम चायक दानम चायक लावा चायक भोगह चायक उपभोगह चायक बीर्यंच चाईब समिक भावः सर्व दर्शन संग रहे चाईब समिक भावं विस्पश्टार्थम स्री माधवायचारी और प्रोक्तम उभयात्मा भावो मिस्त्रह यथा जलस्य अर्ध स्वक्षता अपिच पूझ पाधादेव नंदिना चयोपसमिक भावाह, एवं प्रकारेन प्रतिपाधिताह, उभयात्म को मिस्रह, यथा, तस्मिन नेव अंभसी कतकाद इद्रभ संबन्धात, पंकस्स छीना छीन बृत्तिहि, आत्मनी, जाय मानास्ते, चयोपसमिक भावाह, प्रोच्यंते, ये प्रतिबंध प्रत्य कर्मनाम प्रग्यत्र संज्युक्षुर्व् चायोप स्वामिक भावाहा भवंती ते अस्टा दस्धा विवज्यनते तत्र चत्वारी ज्यानानी मति ज्यानम सुरुत ज्यानम अवधि ज्यानम मनपरे ज्यानम त्रीणी अज्यानानी कुमति ज्यानम कुसुत ज्यानम विभंगा वधि ज्यानम त्रीणी दर्शनानी प्रवार्थ सिद्धिती कायां चार्वार्थ आत्मनी कर्मना स्कते कारणबसात् द्रभ्यादी निमित्वसात्य कर्मनाम फलप्राप्ती उदयाह, उदयस्च प्रयोजिनम अस्यती आउदयाह, कर्मनाम उदये सत्ये भावाह जीवे सु भवंती, ते भवंती कर्मो दये, निमित्य सापेक्षत्वात आउदयाह, ते खलुभावाह, एक बिनसती भेदे भ्याह, अवगम्यनते, चतस्रह गतयाह, यथा मनुष्य गति नरग गति ही, त्रियंच गति ही, देव गति ही, चत्वारह कसायाह, क्रोध कसायाह, मान कसायाह, माया कसायाह, लोब कसायाह, त्रीनी, लिंगानी, इस्त्री वेदाह, पुम्बेदाह, नपुन्सक वेदाह, सड लेश्याह, कृष्ण लेश्या, नील लेश्या, कापोत पिजो लेश्या, पद्म लेश्या, सुक्ल लेश्या चा योग कसायानु रंजित हा आत्म परिणामहा लेश्या उच्चते। अपिचा मिथ्यादर्शनम अपि अउदैक भावाः अज्यानम अपि अउदैक भावाः असैयत भावाः अउदैक हा असिद्धत्वंचा यजीवे सुवर्तते तद अपि अउदैक भावेन ग्यातब्यम पारणामिक भावा हा, सर्वदर्शन संग्रहे स्पस्टम उक्तम कर्मोप समाध्यन पेक्षः सहजो भावा हा, चेतनत्वादी ही पारणामिक हा, पुझपाद देवनन्दिस्तु पारणामिक भावम निर्दे सती, द्रभ्यात्म लाव मात्रहेतु कह परिणाम हा, परिणाम प्रेयोजनमस्यति पारणामिकाह प्रमुक्तया पारणामिकाह भावाह जीवत्वं भव्यत्वं अभव्यत्वंच त्रिधा प्रोच्यंते। प्रोच्या प्रोच्यंते ये चाणरहा प्रोच्यंते। भव्यत्वंच तवत्व्यत्वं अभव्यत्वं अवस्चंएव मुक्तिम प्राप्श्यंते स्वकियेन योगेन पुरशार्थेन एवा, अभव्यास्तु कदाचि धपी अनंत काला नंत रेपी मुक्तिम नई विलपस्यंते अभव्यास्तु सदैव अनाध्यनंत कालम यावत अभव्याह एव भविश्यंती भवंती चाईदानीम भव्यास्तु मुक्तव गत्वा मुक्तात मानु भवंती न भव्याह न वसंसारि न भव्या भव्यत्व व्यवहरा संसारी जीवे सुय व बरततते।। इधानीं एतत्थ॥ भेद विज्यानम, झीवाजीव॥ तत्वयो भेद क्यानम कथमपनाह ज्ञान hackersาม पांट॥ ज्ञान उच्छत τत्र ज्नां आत्मनो हn संमंधद्धा अपयत्र सूचतते। आत्मनह ज्यानम कथंचित भिन्नम कथंचित अभिन्नम ज्यात अभ्यम स्यात यदी आत्मनह ज्यानम सर्वता भिन्नम स्यात सर्वता अभिन्नम स्यात तरही तत्तु ज्यानम भवितुम नार हती भव्यत्वम अभव्यत्वम बा यथा योगतानु सारेणईव भवती चैतन्यम इव पार्णामिक भाव सरूपत्वातिती चैतन्यम खलू ज्यान मेव आत्मनो गुणाह गुणत्वात चैतन्यम खलू आत्मनो भिन्नाह स्यादिति संकायाम प्रोच्चते सर्वदर्सन संग रहे स्री मादवाचारियन सरूप संबोध नस्य बचनम प्रस्तुत्य। तद वच्नमस्ती ज्ञानात भिन्नो न अभिन्नो भिन्ना भिन्ना कतंचन ज्ञानं पूर्वापरी भूतम आतमा इते कीटिताः जाइन तत्व ज्नस अभिन्न दिशा गुण गुणिनो अभिन्नक्त्वम ताधात्म्यात एव अंगि कृषते। तथा पी गुणाह एव एकाह गुणी नास्ती अर्थार्थ गुणी नी एकाह एव गुणाह नास्ती अनंताह गुणाह तत्रसंती गुणी नी प्रत्येकम अपी भवंती अनंत गुणाह प्रत्येकम अपी गुणाह स्वकिय इहर एव परिणामय परिणमते ततो ही तद वैस चिस्ट्यम मिथाहा गुणेभ्यो गुणिनस्च ग्यायते यतो ग्यायते गुणहा एव गुणी नास्ती एवं खुल गुण गुणी नोहो परस्परम कथंचेत भिन्ना भिन्नत्व मेव गेयं। यतह ग्यानमेव स्याद आत्मा इती आत्मनहा अनंत गुणाधारत्वात नोचितम एततियत ग्यानमेव आत्मा आत्मा चैव ग्यानमिती ग्यानात्मनोहो परस्परम ताधात्म संबंधेपी तदु भयोहो गुण गुणी भेदात आधाराधे भेदाच्या गुणाहा गुण भिन्नत्वम अपिसिध्यती अता एव आत्मा ज्यानात कथंचित अभिन्नह कथंचित चभिन्नह कथंचित खलु भिन्ना भिन्ना प्ररूप्पते पूर्व काले यज ज्यानम आत्मनी आसीत तन नास्ति बर्तमाने बर्तमान कालिकंच ज्यानम भावनी काले नईव भविता तथा पी तज ज्ञान प्रवाहेन ग्यायते यदात्मा तो सएव संप्रति बर्तते यह पूर्वमासित साम प्रतिकस्चयम आत्मा आगामिनी कालेपी सो अयम आत्मायती प्रत्ययेन ग्यातुम शक्यते ततो निश्चियते खलू ज्ञान आत्मनह परस्परम भिन्ना भिन्नत् भेदा भेदत्वम भा कथंचेत। अत्र संकाकारेण संका उपस्थापिता। भेदा भेदयोह। परस्पर परिहारेण अवस्थानात अन्यत रस्यईव बास्थ वत्वात उभयात्म कत्वम अयोक्तमितिचेत। परस्पर्व विरोधिनो हो भेदा भेदयो हो धर्मयो हो एकत्र आत्मनी अवस्थानम नास्तीती संकाकारस्य अभिप्रायाहा तत सुत्वा बदती ग्रंतकारहा तत अयुक्तम बाधे प्रमाना भावात। अनुपलंबो ही बाधिकंप्रमानम नासह अत्र अस्ती समस्तेशु वस्तूशु अनेकांतात्मकत्वस्य स्यादवादिनो मते सुप्रसिधत्वात इत्यलम यथा भावधर्महा तत अभावधर्महा यथा भेदहा तत अभेदहा एकस्मिन नपिवस्तुनी सिध्यती अत्र प युक्ति पूते न ज्याने न ज्यायते अपी। तत्र बाध कत्वेक अस्यापी प्रमानस्य प्रिवित्ति नारहती। बाधक प्रमानम तावत अनुपलंभो भवती। यदि बस्तुनी भेदा भेदयोहो सिध्धेर भावहा। ज्यायत तरही वक्तुम् शक्येत बाधक प्रमानम तत्रास्ते। नास्ति बाधर प्रमान सद्भाव अत्र, अतः भेदा भेदयोह, एकत्र अवस्थानम अस्ति, इति बस्तुनो अनेकां तात्म कत्वात, स्याद वादेन साधैतुं सक्यते, भेदा भेदयोह, विरोधो नास्ति. सर्वदर्शन संग्रहे जीवा जीव तत्व द्वयम इती केचन बदंती इती संकाम उपस्थाप्य ग्रंथकारेन विवेचनं कृतं जीवा जीव द्रभ्यानी अपिसंती जीवा जीव तत्वानी अपिसंती जीवा जीवा दीनी द्रभ्यानी जीवा जीव तत्व परिज्ञानं बिना सम्यग्यातुम नसक्यते इति कृ्त्वा पूरुवं गरंथकारह जीवा जीवतथ्त्व विशय बदति असमाभी यद विचारितम, जीवा जीवतथ्त्व विशय, जीवतत्वं असमाभी यद ज्यातम, तेन अस्मा सु जिग्यासा भावती अहम कह अस्मी सर्वे बदंती अहम मनुष्याह अहम चा पुर्शाह अहम चा सिक्षकाह इत्तेवं प्रकारेण यावंता व्यवहाराह जगती अस्मा कम विशय प्रचलंती ते व्यवहाराह ज़ीव तत्व योगे नई व्य संभावंती अजीवस्य योगह अस्माकम चीवने भर्चते अजीवं प्रती यदि अस्माकम दृ्ष्टिश्यात यदि अस्माकम बुध्धि अजीवस्य सरीरस्य भिकसने एव ब्यपगतास्यात तत्रय तस्याम बुद्ध्याम एव अस्माकम जीविरं गच्छेत अंतम्यावत तरही किम भविश्यती तरही अज्ञानम एव पुष्णाती अस्माकम बुद्धौ तत्त्त ज्ञानम कथमपी नईव प्रतिफलितुम अरहती आस्माकम बुद्धौ तत्त ज्ञानम प्रतिफलेः आस्माकम बुद्धौ समीचीनम तत्तवम प्रतिभासेत अस्माकम प्रतिपत्ति जीवं प्रतिस्यात अस्माकम ज्याने परमार्थता समाविशेत परमार्थतत्वं किम अस्ती अहम अस्मी आत्मा किन्तु इंद्री ज्यानेन आत्मानम ज्यात्वं न प्रभवः कुतहना इंद्री ज्यानेन केवलं अजीव तत्वं ज्यायते अतिंद्री ज्यानेन एव जीव तत्वं ज्यात्वं सक्यते जीव जीव तत्वयोहो यदी समीचीना बुद्धी अस्माभी अनेन पाठेन बिधियेत तरही अस्माकं जीवनम आत्मनह बास्तविक स्वरूपं यथार्थ स्वरूपं ज्यानात्मकं एव रागात्मिकी या स्रिष्टी आत्मनी प्रतिछनम जायते सच अजीव पदार्थ बोध बलात एव भवती यदी अस्माकं बुद्धी अजीवे सु पदार्थे सु सरीरादी सु व्यापारम न कुर्यात तरही अस्माकं न रागाह जायत न वद्वेसा जायत रागत द्वेसा भ्याम बिना बुद्धव पक्षपातो न भवती यदी ज्ञानम स्यात तरही तज ज्ञानम तत्व ज्ञानमेव तत्व ज्ञानात अस्माकं हितं भवती तत्व ज्ञानात रिते हितस्य कल्पना नास्ति मुक्तिही भेद विज्ञानी नईव संभवती जीवा जीवयो हो विवेख्याती रेव मुक्त्यर्थं आवस्यकी व पाठेन अनेन चा उपदेशेन सर्वदर्शन संग्रहस्य असमासु भवितम अरहती इति असमाकं कल्यानाय एव प्रतियते नमोस्त